आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे italian unification की। तो हम lecture 6, world history lecture 6, दुनिया का इतिहास समझ रहे हैं। वैसे तो मैंने history कवर की ही है, लेक्चर्स अवेलेबल हैं, बट ये मैं मॉडर्न history, वर्ल्ड की मॉडर्न history कवर कर रहा हूं कि आज हम अगर यहां पे खड़े हैं तो क्यों। तो आपको पता ही है हमने कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से शुरुआत की थी, उसके बाद अमेरिकन रेवोल्यूशन, फिर हमने फ्रेंच रेवोल्यूशन देखा था, फिर unification of Germany, italian unification हम आज देख रहे हैं, और उसके बाद rise and fall of Napoleon भी देखा था। तो unification ऑफ जर्मनी और unification of Italy साथ साथ हुए थे, और ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है history के। unification ऑफ जर्मनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता है कि world war one, world war two में जर्मनी सबसे इंपॉर्टेंट था, बट unification of Italy भी इंपॉर्टेंट है। तो ये तीन लीडर्स हैं, आपने इनका नाम सुना होगा। माजीनी को बोला जाता है दिल। italian unification में ये तीन लीडर्स ने मेन काम किया था। माजीनी को italian unification का दिल बोला जाता है। इन्होंने एक्टिवली पार्ट नहीं लिया था italian unification में, बट इन्होंने लोगों को बताया था। बेसिकली ये गांधी जी हैं, Italy के गांधी जी माजीनी हैं। इन्होंने लोगों को बताया था, राष्ट्रवाद की भावना लोगों में इन्होंने, अ, जगाई थी। लोग राष्ट्रवादी हो गए थे, लोगों ने माजीनी को फॉलो करना शुरू कर दिया था। माजीनी बहुत ही पढ़े लिखे इंसान थे, न्यूज़पेपर्स छापते थे, लोगों ने न्यूज़पेपर पढ़ा, बाकायदा सीक्रेट सोसाइटी बना ली, young Italy, young Italy society बनाई, वो इतनी फेमस हो गई, बाद में young Poland, young Switzerland, young Europe, ये सारी सीक्रेट सोसाइटी बनने लगी। तो माजीनी को italian unification का दिल बोला जाता है, एक तरीके से गांधी जी, ठीक है। garibaldi, garibaldi की बात करें तो garibaldi को स्वॉर्ड बोला जाता है, ठीक है, italian unification की तलवार। अगर garibaldi की बात करें तो जिस तरीके से सुभाष चंद्र बोस ने किया था ना, वैसे ही garibaldi ने किया था। garibaldi वो इंसान थे जो कहीं पे भी अगर डेमोक्रेसी के लिए जंग हो रही होती थी, इंसान चला जाता था। आपको एक किस्सा बताता हूं, बहुत ही न्यायप्रिय थे garibaldi, ठीक है, और बड़े गजब के क्रांतिकारी। garibaldi ने क्या किया, देखिए पैरेलली सिविल वॉर चल रहा था अमेरिका में 1861 में, आपको पता ही है। अब्राहम लिंकन ने garibaldi को फोन किया, garibaldi से बोला कि मैं चाहता हूं, क्योंकि italian unification में garibaldi ने कमाल का काम किया, सबसे इंपॉर्टेंट काम था garibaldi का, ठीक है, सदर्न italian स्टेट्स को मिला लिया था। अभी उस पूरी कहानी को हम देखेंगे। तो अब्राहम लिंकन चाहते थे कि garibaldi उनके जनरल, जनरल हो जाए। तो अब्राहम लिंकन ने garibaldi को मतलब फोन किया, लेटर लिखा और उनसे पूछा कि हम चाहते हैं कि आप हमारे जनरल हो जाए। garibaldi ने एक ही सवाल पूछा, मैं जनरल तो हो जाऊंगा, लेकिन आप बस मुझे एक चीज का जवाब दीजिए, क्या आप स्लेवरी को तुरंत एबॉलिश कर देंगे? क्योंकि अमेरिकन सिविल वॉर स्लेवरी के लिए था। अब्राहम लिंकन के पास कोई जवाब नहीं था। garibaldi ने मना कर दिया कि फिर मैं आपका जनरल नहीं हो सकता। इतने न्यायप्रिय थे garibaldi.
उसके बाद आते हैं कैवूर। कैवूर को दिमाग बोला जाता है। garibaldi ने एग्जीक्यूट किया, माजीनी ने लोगों को बताया, लेकिन सारा प्लान, पूरी स्ट्रैटेजी कैवूर की थी, जो कि प्राइम मिनिस्टर थे। ठीक है, पीडमोंट सार्डिनिया के प्राइम मिनिस्टर बने और कैवूर ने एक तरीके से, जो नेहरू, भारत के नेहरू वैसे कैवूर italy में, तो कैवूर ने सब कुछ बदल के रख दिया, पूरी स्ट्रैटेजी बनाई। इक्यावन साल की उम्र में इनका देहांत हो गया था, क्योंकि बहुत ज्यादा काम करते थे ये। तो हम देखेंगे italian unification के बारे में, बहुत ही मजा आने वाला है आपको। तो lecture 6 unification of Italy, ये आज का italy है, देख सकते हैं आप, लोम्बार्डी, पीडमोंट, सार्डिनिया, ये सब, सिसिली। italy बहुत ही खूबसूरत है, कोस्ट लाइन है ना, तो italy की बात करें तो शुरू से ही बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। अब आपको पता ही है कि roman empire जो है, पहले italy जो था, मतलब roman empire एक रिपब्लिक था, बाद में 27 बीसी में ऑक्टेवियन सीजर आ गए। roman empire पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देख लीजिएगा। तो roman empire वहां से शुरू हुआ। उसके बाद जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा, ईस्ट वाला roman empire खत्म, वेस्ट जिसको बाइजेंटीन, सॉरी वेस्ट वाला roman empire खत्म हो गया और ईस्ट वाला roman empire बचा जिसको बाइजेंटीन एम्पायर बोला जाता था। फिर चौदह सौ तिरपन आते आते बाइजेंटियम खत्म, ऑटोमन एम्पायर ने roman empire पे पूरा कब्जा किया और उसके बाद दोस्तों italy छोटे छोटे स्टेट में डिवाइड हो गया। ठीक है, छोटे छोटे स्टेट में डिवाइड हो गया। 1789 में आता है फ्रेंच रेवोल्यूशन और नेपोलियन ने क्या किया, italy के छोटे छोटे स्टेट को, जैसे जर्मनी बहुत सारे छोटे छोटे स्टेट्स में डिवाइड था, तो नेपोलियन ने क्या किया था, जर्मनी को 39 स्टेट्स में कर दिया। वैसे ही italy भी छोटे छोटे स्टेट में डिवाइड था, नेपोलियन ने इसको भी चार स्टेट में डिवाइड कर दिया। तो एक तरीके से नेपोलियन ने सबको कंसोलिडेट कर दिया, सबको साथ में लिया ताकि दिक्कतें कम हो। आप समझ रहे हैं? तो ये आज का italy, आज का तो italy पूरा यूनाइट है, rome कैपिटल है, बहुत ही खूबसूरत है italy. ठीक है, यहाँ पे आपको टस्कैनी मिलेगा, ये पूरी कोस्ट लाइन है, तो जहां पे भी कोस्ट लाइन होती है वो इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो italy इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट था, ये यूके के लिए, फ्रांस के लिए italy बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। आप जब italy घूमने जाएंगे, वैसे मैं नहीं गया हूं, लेकिन मेरे दोस्त लोग गए तो बताते हैं कि कितना खूबसूरत है, है ना। italy में जैसे हमारे सड़कें चलती ना, italy में झीलें हैं, है ना, गली गली में आपको झीलें दिखाई देंगी, बहुत ही खूबसूरत है। ठीक है, तो जरूर जाइए italy जब भी आपको टाइम मिले। ये दोस्तों उस समय की कंडीशन है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये है kingdom of italy, थोड़ा सा लेट का मैप है। ये ऑस्ट्रिया, प्रूसियन एम्पायर, उसके बाद फ्रेंच एम्पायर, ये Russian empire, Russian empire, French, United Kingdom और ऑस्ट्रिया हंगरी, ये चार सबसे इंपॉर्टेंट थे। ठीक है, अब हम आते हैं नेपोलियन ने क्या किया। देखिए फ्रेंच रेवोल्यूशन आ गया 1789 में। 1789 में जब फ्रेंच रेवोल्यूशन आया तो उसके बाद क्या किया कि नेपोलियन ने 1796 में हम देखते हैं कि ऑस्ट्रिया के खिलाफ वो युद्ध में चला गया और ऑस्ट्रिया को हरा दिया नेपोलियन ने सत्रह सौ छियानवे में।
वहां से नेपोलियन फ्रांस का जनरल हो गया, सब मैंने कवर किया है। और सत्रह सौ सत्तानवे में treaty of Campo Formio sign की गई, जिसमें एक क्लॉज यह था कि अब से फ्रांस जो है वो italy का गार्जियन होगा, मतलब फ्रांस बेसिकली italy को रूल करेगा। ये 1812 तक देख लीजिए आप, फ्रांस जो है वो पूरा जो kingdom of italy देख रहे हैं ना, इसको रूल करेगा। तो नेपोलियन ने क्या किया कि italy को चार किंगडम में डिवाइड कर दिया और यही बाद में था, आप समझ रहे हैं। तो ये चीज हुई। अब हम देखते हैं कि 1815 में नेपोलियन हार गया बैटल ऑफ वाटरलू में, तुरंत वियना कांग्रेस बुलाई गई। वियना कांग्रेस में क्या किया, वियना कांग्रेस ने ब्रिटेन ने, मैंने आपको बताया था कि ब्रिटेन जो है वो बैलेंस ऑफ पावर के लिए युद्ध लड़ता था। फ्रांस बहुत ज्यादा ताकतवर हो रहा था, ब्रिटेन ने हरा दिया फ्रांस को, तो बैलेंस ऑफ पावर हो गया। अब नया geopolitical map of Europe draw करने की जरूरत थी, ठीक है। तो अब हुआ क्या कि हम ये देखते हैं कि italy को चार किंगडम में बांट दिया। अब ये आप इंपॉर्टेंट देख लीजिए, 1815 की बात है ये। वो चार किंगडम कौन कौन से थे? साउथ में था किंगडम ऑफ टू सिसिलीज, जिसको स्पेन की बर्बॉन डायनेस्टी रूल करती थी। बेसिकली ये फ्रांस, देखिए फ्रांस स्पेन, यूरोप में जहां जहां कैथोलिज्म था वो लोग भाई भाई थे। तो फ्रांस में कैथोलिज्म, स्पेन में भी कैथोलिज्म और ऑस्ट्रिया भी कैथोलिक था। तो ऑस्ट्रिया, फ्रांस, स्पेन ये तीनों भाई थे, एक तरीके से भाई भाई, ठीक है। तो बर्बन डायनेस्टी भले ही स्पेन की हो, लेकिन हम ये देखते हैं कि फ्रांस का पूरा सपोर्ट था और फ्रांस बहुत ही ज्यादा ताकतवर था, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। पहला स्टेट हुआ आपका किंगडम ऑफ टू सिसिलीज, ठीक है, ये सिसिली और ये वाला, ठीक है, ये किंगडम। दूसरा था पेपल स्टेट, ये आप देख रहे हैं ना सेंटर में लाल रंग, ये पेपल स्टेट क्या है? पेपल मतलब पोप की अथॉरिटी। तो ये बेसिकली धार्मिक राज्य था। सेंटर italy जो है, सेंट्रल italy की बात करें, ये पोप के पास था, ठीक है। और अगेन पोप, कैथोलिक्स में पोप को सबसे ऊपर माना जाता है, पोप को भगवान की अथॉरिटी माना जाता है, जो पोप ने बोल दिया वो भगवान की वाणी हो गई। तो कैथोलिक्स में पोप को सबसे ज्यादा ऊपर माना जाता है, तो जाहिर सी बात है ऑस्ट्रिया और फ्रांस इन पेपल अथॉरिटी, इस पेपल, इन पेपल स्टेट्स को सपोर्ट करेंगे। ये चीज आप समझे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डायनेमिक समझते चलिएगा, ठीक है, समझे कि नहीं? क्योंकि फ्रांस में, फ्रांस और ऑस्ट्रिया कैथोलिक्स है, यूरोप में जो देश कैथोलिक्स है वो पेपल स्टेट्स को सपोर्ट करेंगे, सिंपल सी बात है, ठीक है। उसके बाद तीसरा है आपका ये लोम्बार्डी, ये वेनेजिया, ये टस्कैनी, ये पार्मा, ये सब बेसिकली ऑस्ट्रिया के पास थे, ठीक है ना। ये टस्कैनी, पार्मा और मोडेना यहां पे ऑस्ट्रिया के पपेट रूलर्स थे, और लोम्बार्डी और वेनिस ये ऑस्ट्रिया के पास थे, ऑस्ट्रियन एम्पायर। तो बेसिकली ऑस्ट्रिया का ये नॉर्दर्न italy में ऑस्ट्रिया का कंट्रोल था। तो असली italy खाली दो ही जगह था, एक पीडमोंट और एक सार्डिनिया, ठीक है। चौथा किंगडम है पीडमोंट और सार्डिनिया, यहां पे बेसिकली इटालियंस italian unification की बात उठी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम देखते हैं राजा रूल करता था, ठीक है, और ये राजा जो है, ये राजा बोलता था कि italy को यूनाइट हो जाना चाहिए। तो एक्चुअली में आप इसको छोड़िए, ये वाला जो आपको पिंक में एरिया दिख रहा है ना, पीडमोंट और सार्डिनिया का, ये बेसिकली italian unification के, यही italian unification चाहता था, और उस समय रियल italy यही था, समझ गए, और यहीं से शुरुआत हुई। तो ये 1815 का मैप है, ये चीज आप समझ गए। चार किंगडम में italy को डिवाइड कर दिया था। साउथ में कौन? सिसिली, सेंटर में पेपल स्टेट, ये जो ग्रीन में आप देख रहे हैं ये सब ऑस्ट्रिया के पास था, ऑस्ट्रिया बहुत इंपॉर्टेंट था, बड़ा ताकतवर एम्पायर था, मैंने ये सब कवर किया है। और बाकी पीडमोंट सार्डिनिया जो है ये राजा रूल करते थे, और यही मेन था, यही रियल italy था। ये चीज आप समझे, बहुत बढ़िया। अब हम देखते हैं कि शुरुआत होती है। देखिए शुरुआत किसकी हुई? रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशंस की। नेपोलियन ने इस तरीके की हालत कर दी थी कि ये जितने भी स्टेट्स थे ये कह रहे थे कि हमको एक साथ आ जाना चाहिए, कल को कोई और रूलर अगर हम पे हमला करेगा तब हम क्या करेंगे, हमारी तो हालत खराब हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से नेशनलिज्म, फिर एक रेनेसा पीरियड, प्रबोधन काल, लोगों को मालूम चलने लगा था। देखिए एटीन्थ नाइनटीन्थ सेंचुरी में जितनी भी चीजें हुई हैं, रिबेलियंस, रेवोल्यूशंस, उसमें आप रेनेसा पीरियड को देखेंगे, ठीक है। ये जितने भी थिंकर्स है, फिलोसफर्स है, इन्होंने लोगों को जगाया, लोगों की चेतना को जगाया। इसी बीच माजिनी आ गए। माजिनी लोगों को बता रहे थे, माजिनी ने सीक्रेट सोसाइटी ज्वाइन की। माजिनी और garibaldi पहले साथ साथ थे। अभी देखिए तीन जो मैंने आपको शुरू में तीन पॉलिटिकल लीडर्स दिखाए थे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी बात हम करते रहेंगे। तो माजिनी और garibaldi साथ साथ थे। माजिनी ने भी पहले एक सीक्रेट सोसाइटी ज्वाइन की कार्बोनेरी के नाम से, ठीक है। देखिए क्या था सीक्रेट सोसाइटी का कंसेप्ट समझिए। italy में अगर आप बात करें italy unification की, देखिए कभी भी जब युद्ध आप करेंगे या रेवोल्यूशन होगा तो दो चीजें इंपॉर्टेंट होती है। एक है आपका एक्सटर्नल सपोर्ट, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। दूसरा है आपका इंटरनल सपोर्ट, ठीक है। पहले हम एक्सटर्नल सपोर्ट की बात करते हैं, ठीक है। कितना मुश्किल था italy के लिए यूनिफाई होना, ये हम देखते हैं। हम पहले बात करते हैं एक्सटर्नल सपोर्ट की। एक्सटर्नल सपोर्ट मतलब बाहर का सपोर्ट। भाई देखो, तुम कोई काम करने जा रहे हो, तुमको बाहर से सपोर्ट तब तभी कोई करेगा जब उसका कोई फायदा हो। तो एक्सटर्नल सपोर्ट तभी मिलेगा जब देशों का फायदा हो। जैसे अगर अमेरिका भारत को सपोर्ट कर रहा है, वो एक्सटर्नल सपोर्ट है, उसका फायदा है। कभी-कभी नैतिकता भी होती है, जैसे अमेरिका जापान को पूरा एक्सटर्नल सपोर्ट देता है, ठीक है। जापान पे अगर युद्ध होगा, जापान की कोई बहुत बड़ी आर्मी नहीं है, पूरी बेसिकली सब कुछ अमेरिका करता है जापान के लिए। अगर कोई युद्ध होगा तो अमेरिका जापान को बचाएगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रायश्चित किया 1945 में जो बॉम्ब गिराया था, न्यूक्लियर बॉम्ब, ठीक है। अब एक्सटर्नल सपोर्ट तभी मिलता है जब आपका फायदा हो, लेकिन यहाँ पे देशों का क्या फायदा? कोई फायदा नहीं। एक्सटर्नल सपोर्ट तो मिलने से रहा भाई, रेवोल्यूशन को कोई क्यों सपोर्ट करेगा? रेवोल्यूशन का मतलब हो गया italy एक हो जाए, और italy एक हो जाने का कोई सपोर्ट नहीं करेगा, ब्रिटेन क्यों सपोर्ट करेगा? बैलेंस ऑफ पावर बिगड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें।
दूसरी चीज है इंटरनल सपोर्ट, मतलब italian unification में एक्सटर्नल सपोर्ट तो लोगों को मिला नहीं, कोई भी देश सपोर्ट नहीं किया, ये चीज आप समझे। दूसरी चीज है इंटरनल सपोर्ट। अब इंटरनल सपोर्ट की बात यह है, जब लोग यहां पे मैप में आप देखिए, जब लोग जो हैं इन स्टेट्स में रिबेल करेंगे, जब लोग खड़े हो जाएंगे अथॉरिटी के खिलाफ। अब यह भी क्यों होगा? यह भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि 1815 की वियना कांग्रेस ने यह बोला था कि हम नेशनलिज्म को बर्दाश्त नहीं करेंगे। नेशनलिज्म को बर्दाश्त मतलब क्या, अगर लोग उठ के खड़े हो गए तो हम उनको कुचल देंगे, मार देंगे, जेल में बंद करेंगे। और ऐसा हुआ है, जब जब रेवोल्यूशन आया तब तब लोगों को पकड़ के जेल में डाला गया। तो एक तरीके से ना ही एक्सटर्नल सपोर्ट है ना ही इंटरनल सपोर्ट है, इसीलिए सीक्रेट सोसाइटी बनाई जाती है ताकि सब कुछ सीक्रेसी में हो। तो italy में सीक्रेट सोसाइटी बनने लगी थी ताकि italy में रेवोल्यूशन आए, italy में राष्ट्रवाद की भावना और ज्यादा जन्मे, और ज्यादा लोग जो है वो यूनाइट हो। तो भैया ये सीक्रेट सोसाइटी सबसे पहले कार्बोनेरी थी, जो को जो काम करते थे, जो वो वर्कर्स जो कि कोयलों की खदानों में काम करते थे, उन्होंने सीक्रेट सोसाइटी बना ली क्योंकि उनका बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन हो रहा था। तो वो सीक्रेट सोसाइटी कार्बोनेरी वो ज्वाइन की माजिनी और garibaldi दोनों ने, है ना। लेकिन बाद में माजिनी ने 1831 में ही यंग italy बना लिया। यंग italy की बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सीक्रेट सोसाइटी थी, ठीक है। और यंग italy में बहुत सारे लोग जुड़े, garibaldi भी साथ में थे। और 1831 में दोस्तों हम ये देखते हैं रेवोल्यूशन हो गया। 1821 आते आते ऑस्ट्रिया का जो रूल था उससे लोग थक चुके थे, पक चुके थे, ठीक है। ऑस्ट्रिया का काफी ब्रूटल रूल था, काफी एक्सप्लॉइटेशन। जब भी कोई एक्सटर्नल कंट्री किसी और देश को रूल करेगी तो वो एक्सप्लॉइट ही करेगी, ठीक है। तो यहां पर रेवोल्यूशन, क्रांतियां आना शुरू हुई। 1820 से शुरू हो गया था। 1831 में माजिनी ने एक फेल्ड रेवोल्यूशन किया। माजिनी और garibaldi ने मिलकर कोशिश की कि rome को अपने कब्जे में लिया जाए, और यहां पे एक रेवोल्यूशनरी सेंटिमेंट शुरू हुआ और क्रांतियां शुरू हुई। बट वही मैंने बताया ना कि ऑस्ट्रिया की आर्मी ने पूरी तरीके से इनको सप्रेस कर दिया, समझ गए। कुछ वक्त तक प्रोविजनल गवर्नमेंट इन्होंने कुछ महीने तक प्रोविजनल गवर्नमेंट माजिनी ने स्टैब्लिश कर दी थी, बट ऑस्ट्रियन ऑस्ट्रियन आर्मी आई और सब कुछ खत्म कर दिया। यही होगा दोस्तों, अब 1830 के बाद से यही होगा बार बार, ठीक है। क्या होगा कि जब भी क्रांति होगी कुछ वक्त के लिए सरकार बनेगी, ठीक है, यहां पे italian सरकार बनाएंगे, बट अगेन ऑस्ट्रिया आर्मी आएगी या फ्रेंच आर्मी आएगी, इनको खत्म कर देगी। ये चीज आप समझे, बहुत बढ़िया। तो हम ये देखते हैं कि 1831 में जब ऑस्ट्रियन आर्मी आई, यहां रेवोल्यूशन करने की कोशिश की, क्रांति लाने की कोशिश की, ठीक है, लेकिन जब ऑस्ट्रियन आर्मी आई तो उन्होंने सप्रेस किया। माजिनी की ढूंढैया शुरू हो गई कि माजिनी को ढूंढ के लाओ। माजिनी भाग गए, भाग इन द सेंस कि अंडरग्राउंड हो गए। garibaldi ने भी इसमें पार्ट लिया था, garibaldi की भी ढूंढैया शुरू हुई, garibaldi भाग के चले गए साउथ अमेरिका। 10 साल तक 1845 तक garibaldi साउथ अमेरिका में रहे, ठीक है। मैंने बताया ना garibaldi कहीं पे भी, जैसे चे गुएरा थे, चे गुआरा क्या करते थे, कहीं पे भी अगर क्रांति हो रही है वो वहां पहुंच जाते थे। दुनिया में कहीं पे भी क्रांति हो रही है, वैसे ही garibaldi थे। अगर मोनार्की के खिलाफ कहीं पे भी क्रांति हो रही है वो पहुंच जाते थे। उस समय ब्राजील में, साउथ अमेरिका में, ब्राजील में राजा के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे। तो यहां पे 10 साल तक साउथ अमेरिका में लड़ाई की garibaldi ने बकायदा और क्रांति में लग गए। तो garibaldi ऐसे थे कि कहीं भी डेमोक्रेसी के लिए, डेमोक्रेसी को सबसे ज्यादा पसंद करते थे garibaldi, कहीं पे भी डेमोक्रेसी के लिए लड़ाई होती थी garibaldi पहुंच जाते थे, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि 1845 तक, 1833 से लेकर, सॉरी ये यंग italy जो है वो 1833 ने बनाई, बनाई थी माजीनी ने, 1833 से लेकर 1845 तक हम ये देखते हैं कि कुछ नहीं हुआ, ठीक है। Garibaldi out of the picture थे, माजीनी भी अंडरग्राउंड थे, तो कुछ ज्यादा हुआ नहीं, है ना। और माजीनी के मूवमेंट को भी सप्रेस किया जा रहा था बार बार, लेकिन लोग राष्ट्रवादी होते जा रहे थे, ये चीज आप समझे। अब क्या हुआ, अब 1848 में फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस शुरू हो गई, ठीक है। मैंने आपको बताया कि भैया ऐसा है कि अब रेवोल्यूशन शुरू हो गए थे, लोग राष्ट्रवादी होते जा रहे थे। garibaldi वापस आ गए italy, ठीक है, और garibaldi और माजीनी भी अब यहां पे एक्टिव हो गए, फुल ऑन एक्टिव हो गए। और माजीनी ने यह बोला कि चलो अब यूरोप को, मतलब अब हम वापस रेवोल्यूशन करते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पे दोस्तों एक और चीज हो रही है, पीडमोंट सार्डिनिया भी ये चाह रहा था कि रेवोल्यूशन आए, रेवोल्यूशन इन द सेंस कि italy एक हो जाए। अभी पीडमोंट सार्डिनिया और कैवूर कहां है इसमें, अभी हम वो भी जानेंगे। तो garibaldi और माजीनी ने, ठीक है, इसमें मेन garibaldi थे, garibaldi ने अपने फोर्सेस को लिया, उनको रेड शर्ट्स बोला जाता था, garibaldi के फोर्सेस को रेड शर्ट्स बोला जाता था, ठीक है। तो इन्होंने अपने आदमियों को लिया और रिवोल्ट कर दिया। 1848 में हम देखते हैं कि बहुत सारे रेवोल्यूशंस हुए, रेवोल्यूशनरी सेंटिमेंट पूरे यूरोप में फैल गए थे और italy के अलग-अलग स्टेट्स में रेवोल्यूशन शुरू हो गए। आप समझ रहे हैं अब ये कहां का रेवोल्यूशन हुए, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो रेवोल्यूशन ये पेपल स्टेट्स में हुए, rome को कब्जा करने की कोशिश थी और rome पे कब्जा कर भी लिया था, ठीक है। कुछ महीने तक rome पे कब्जा कर लिया था, यहां पे garibaldi ने rome पे अपना दबदबा जमा लिया था। बट हम देखते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको शुरू में बताया था कि पेपल स्टेट यानी कि पोप की अथॉरिटी, पोप कौन है, कैथोलिक, ठीक है। फ्रांस क्या है, कैथोलिक, तो फ्रांस किसको सपोर्ट करेगा, पोप को। तो फ्रांस ने अपनी सेना भेज दी ये पेपल स्टेट्स में और garibaldi की सेना को फ्रांस ने हरा दिया। फ्रेंच आर्मी बहुत ताकतवर थी और ऑस्ट्रिया ने भी यही किया। ये एरियाज में भी रेवोल्यूशन होगा और यहां पे भी जो ऑस्ट्रिया के अंडर था, कुछ स्टेट्स ऑस्ट्रिया के पास थी, वेनिस ऑस्ट्रिया के पास था, तो वेनिस में भी रेवोल्यूशन आ गया। वेनिस में भी कुछ समय तक हम देखते हैं कि इटालियंस ने सरकार बना ली, garibaldi यहां पे जीते, लेकिन वही चीज है ना कि फिर ऑस्ट्रिया ने आर्मी भेजी, ठीक है। और अब जब ऑस्ट्रिया और फ्रांस ने अपनी आर्मी भेजी तो garibaldi फिर आ, उनकी जो लोग थे उतने ताकतवर नहीं थे, इतने ज्यादा उनके पास रिसोर्सेज नहीं थे, garibaldi को फिर हार का सामना करना पड़ा। तो 1848 से लेकर 1849 तक कुछ समय तक हम देखते हैं कि यहां पे garibaldi ने अपनी सरकार बनाई। garibaldi इन द सेंस की जो italian लीडर्स थे, जो रेवोल्यूशन चाहते थे, कुछ वक्त तक rome में और ऑस्ट्रिया के पास जो स्टेट्स हैं वहां पे प्रोविजनल गवर्नमेंट्स बनाई, लेकिन फिर ऑस्ट्रिया और फ्रांस ने अपनी फोर्सेस भेजी और जुलाई 1849 आते आते हम देखते हैं रिवोल्ट्स को सप्रेस किया गया। अब यही 1848 के रिबेलियन को बोलते हैं first war of independence. Italian first war of independence eighteen अठारह में हमारा भी फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अठारह सौ सत्तावन को बोला जाता है, italy में इसको 1848 में बोला जाता है, ठीक है। एक चीज और आप समझिए कि यहां पे पोप पायस द नाइन्थ ये भी आ गए थे, इनका भी इलेक्शन हो गया था। अब इनके इलेक्शन का क्या, पोप पायस द नाइन्थ थोड़ा सा मॉडरेट लीडर थे, ठीक है, लिबरल लीडर थे, 30 साल तक रहे ये, लेकिन लिबरल थे, ठीक है। तो 1848 में फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भले ही italy ने कोशिश की कि आजादी ले ले, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये फेल्ड हुआ, ठीक है, ये ज्यादा सक्सेस नहीं हो पाया। अब हम ये देखते हैं फर्स्ट फेज शुरू होता है, ठीक है। italian unification को अभी हम तीन फेज में बांटेंगे, उसकी भी अभी हम बात करेंगे। देखिए 1848 में रिवोल्ट सारे सप्रेस कर दिए गए, first war of independence fail हो गया। दोबारा garibaldi, garibaldi के पास खाली 200 आदमी बचे थे, तो garibaldi दोबारा भाग गए, ठीक है, अमेरिका गए वो, अमेरिका से मदद मांगे और पूरी दुनिया से मदद मांगते थे वो। तो जहां पे लोग italy को सपोर्ट करते थे वहां से पैसा आया garibaldi को और garibaldi ने शिप खरीदा। लेकिन 1855, 6 साल तक, 1849 से लेकर 1855 तक garibaldi बाहर रहे। माजीनी को भी गिरफ्तार किया गया, वो भी बाहर रहे, ठीक है, वो भी अंडरग्राउंड हो गए थे। तो यहां दिक्कत बहुत ज्यादा थी। अब आते हैं पिक्चर में कैवूर। कैवूर की बात करें तो Piedmont Sardinia, Victor Emmanuel three, Victor Emmanuel three जब राजा बने, ठीक है, लेट एटीन फोर्टीज में, ये पीडमोंट सार्डिनिया, ये आप देख रहे हैं, रुकिए, ये तो आगे मैप, हाँ यहाँ पे, अम, अच्छा, अ, रुकिए, वही उसी, उसी मैप से मैं आपको समझा देता हूँ यार, ये फ्लिपिंग होगी थोड़ी, आप थोड़ा सा, ये पीडमोंट सार्डिनिया जो है, ठीक है, यहां पे विक्टर इमैनुअल थ्री आ गए थे, ठीक है। विक्टर इमैनुअल थ्री चाहते थे कि italy एक हो जाए, है ना। अब कैवूर जो थे वो उन्होंने बाकायदा पूरी स्ट्रैटेजी बनाई, ठीक है। 1848 के बाद से italian unification की मांग उठने लगी कि italy को ये सबको एक करो, आप समझ रहे हैं। तो कैवूर लग गए, कैवूर यहां पे unification में लग गए। कैवूर की डिप्लोमेटिक स्किल बहुत जबरदस्त थी, ठीक है, लेकिन कैवूर नहीं चाहते थे कि डेमोक्रेसी आए। कैवूर चाहते थे कि इटालिया, italy जो है वो यूनिफाइड हो, लेकिन वहां पे मोनार्की हो, राजा का रूल हो। और garibaldi चाहते थे कि डेमोक्रेसी है, तो इसीलिए कैवूर और garibaldi की कभी बनती थी ही नहीं। साथ ही साथ कैवूर जो थे, जो पीडमोंट सार्डिनिया में पार्लियामेंट थी, कैवूर को बहुत सारे पोर्टफोलियो दिए गए, ठीक है। कैवूर को फॉरेन मिनिस्टर, कैवूर को फाइनेंस मिनिस्टर, सारे पोर्टफोलियो राजा ने कैवूर को दे दिया और अल्टीमेटली कैवूर को प्राइम मिनिस्टर बना दिया। अब जब प्राइम मिनिस्टर कैवूर को बनाया तो उनके प्रतिद्वंदियों को वो भाया नहीं, लेकिन कैवूर ने सबको साइड में रख दिया और कैवूर आगे आ गए। विक्टर इमैनुअल थ्री और कैवूर साथ मिलकर काम करते थे, लेकिन वही बात है ना, कैवूर रेवोल्यूशन से बिल्कुल सहमत नहीं थे। कैवूर नहीं चाहते थे कि italy में क्रांति हो और क्रांतिकारियों से वो उनकी कोई सिंपैथी नहीं थी, तो इसीलिए garibaldi और कैवूर की कभी भी नहीं बनी। लेकिन बनने से कोई फर्क नहीं पड़ता।
कैवूर भी चाहते थे italy यूनाइट हो, garibaldi भी, भी चाहते थे कि italy यूनाइट हो, दोनों लोग चाहते थे कि italy का unification हो। तो इसीलिए दोनों में मतभेद थे, लेकिन देश के लिए दोनों साथ में आए। आप समझ रहे हैं? तो garibaldi की कैवूर को जरूरत थी और कैवूर को garibaldi की जरूरत थी, दोनों को एक दूसरे की जरूरत थी, दोनों के बिना italy यूनिफाइड नहीं हो ही नहीं सकता था। तो कैवूर यहां पे जैसे ही प्राइम मिनिस्टर अठारह सौ बावन आते आते, जैसे ही कैवूर प्राइम मिनिस्टर बने, italy के unification में लग गए, स्ट्रैटेजीज बनाने लगे कि पूरे italy को कैसे यूनिफाई किया जाए। और याद रखिएगा ये पीडमोंट सार्डिनिया, ठीक है, यहां पे है कैवूर, ये पीडमोंट ये वाला जो पिंक में है, पीडमोंट सार्डिनिया में ही रियल italy उस समय यही था, यहां पे ही italy की unification की बात चली। विक्टर इमैनुअल थ्री चाहते थे कि ये सारा एरिया हमारा है, सबको यूनिफाई करो, ये सारी चीजें, ठीक है, ये चीज आप समझ गए। तो कैवूर ने अब हाँ अपने हाथ में सत्ता ली और उसके बाद स्ट्रैटेजी बनाना शुरू कर दी। अब जैसा कि मैंने बताया कि कैवूर की डिप्लोमेटिक स्किल्स बहुत बढ़िया थी। एक टर्निंग पॉइंट आया जिसको हम बोलते हैं क्रीमियन वॉर। क्रीमियन वॉर की बात करें दोस्तों तो क्रीमियन वॉर जो है ये टर्निंग पॉइंट था। देखिए अठारह सौ तिरपन से लेकर 1853 से 1856 तक तीन साल तक क्रीमियन वॉर चला। किसके बीच में था? ऑटोमन एम्पायर एक साइड, ऑटोमन एम्पायर को सपोर्ट फ्रांस और ब्रिटिश कर रहे थे वर्सेस रशिया। अब क्रीमियन वॉर पे मैं इतना नहीं जाऊंगा, लेकिन यहां पे भी धर्म के लिए ही वॉर शुरू हुआ, ठीक है। तो ऑटोमन एम्पायर और रशिया के बीच में वॉर, लेकिन ऑटोमन एम्पायर को कौन सपोर्ट कर रहा था? फ्रांस और ग्रेट ब्रिटेन। तो एक साइड था रशियन एम्पायर और दूसरी साइड था आपका France plus Britain plus Ottoman. Cavour ने क्या बोला फ्रांस और ब्रिटेन को, हम आपको सपोर्ट देंगे, हम रशियन एम्पायर में बहुत बड़ा था, रशिया से लड़ने के लिए हम भी आपको सपोर्ट देंगे, पीडमोंट सार्डिनिया की आर्मी आपके साथ लड़ेगी। फ्रांस और ब्रिटेन बहुत खुश हो गए। कैवूर ने अपनी आर्मी भेज दी फ्रांस और ब्रिटेन की मदद के लिए, और फ्रांस और ब्रिटेन और ऑटोमन प्लस कैवूर की आर्मी ने रशियन एम्पायर को हरा दिया। यानी कि क्रीमियन वॉर कौन जीता? एलाइड फोर्सेस। एलाइड फोर्सेस में कौन था? फ्रांस और ब्रिटेन। फ्रांस और ब्रिटेन से बहुत ज्यादा खुश हो गए, बहुत ज्यादा खुश। फ्रांस और ब्रिटेन को पता चला कि ये तो बहुत अच्छी बात है, कैवूर ने हमको हमारी मदद की। फ्रांस और ब्रिटेन ने कैवूर से बोला मांगो क्या मांगते हो, क्या चाहिए तुमको। तो कैवूर ने एक शर्त रखी। कैवूर ने बोला देखिए जब भी italy, italy का unification होगा, जब भी हमको मदद की जरूरत पड़ेगी आप आएंगे, प्लस अगर हम स्टेट्स के खिलाफ वॉर लड़ते हैं, italian स्टेट जिन कंट्रीज जिन एम्पायर के अंदर हैं उनके खिलाफ अगर हम लड़ाई में जाते हैं तो आप उनको मदद नहीं करेंगे। मान गए, यहाँ पे फ्रांस भी मान गया, ग्रेट ब्रिटेन भी मान गया। तो पेरिस में जब कॉन्फ्रेंस हुई अठारह सौ छप्पन में, तो कैवूर को बुलाया गया और कैवूर ने बोला कि आप लोग मदद नहीं करेंगे जब हम ऑस्ट्रिया पे हमला करेंगे। ब्रिटेन मान गया। फ्रांस के नेपोलियन थ्री से बोला, फ्रांस से कैसे मान जाए, अभी मैंने बताया ना ऑस्ट्रिया जो एम्पायर है, ऑस्ट्रियन एम्पायर है कैथोलिक, और फ्रांस भी कैथोलिक, तो फ्रांस तो ऑस्ट्रिया को मदद करेगा ही करेगा, दोनों भाई भाई हैं। नेपोलियन थ्री से बोला कैवूर ने, हम ऑस्ट्रिया पे हमला करेंगे, ऑस्ट्रिया पे हमला करेंगे लेकिन आप मदद नहीं करेंगे। नेपोलियन थ्री ने बोला मैं क्यों मदद नहीं करूंगा, मेरा भाई है, मैं बिल्कुल मदद करूंगा। कैवूर ने अपने पत्ते फेंके। कैवूर ने बोला आप मदद मत करिए, हम आपको ये सेवॉय और नीश वाला एरिया, ये फ्रांस से लगता है ना, आप देख रहे हैं ना बॉर्डर, सेवॉय और नीश वाला एरिया आपको दे देंगे। अठारह सौ अट्ठावन में यह बाकायदा पैक्ट साइन हुआ। लोगों का मूड खराब हो गया, लोगों ने बोला ये पागल हो चुका है। आप खुद सोचिए, मान लीजिए भारत का कोई हिस्सा किसी और देश को दे दिया जाए, लोग पागल नहीं हो जाएंगे? लोग रिवोल्ट कर देंगे, सत्ता बदल जाएगी रातों रात। कैवूर के खिलाफ प्रदर्शन शुरू हो गए, प्रोटेस्ट शुरू हो गए। garibaldi भी कैवूर के, वो तो वैसे ही कैवूर के खिलाफ थे, और ज्यादा कैवूर के खिलाफ हो गए कि ये क्या बकवास है, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। कैवूर ने बोला अरे मेरे भाई सुनो, कैवूर ने समझाया अभी ये जो एरिया मैं दे रहा हूं ये मुझे देने दो, बाद में ये सब वापस ले लूंगा, मेरा वादा है। तो लोग मान गए। कैवूर ने यही किया। कैवूर ने, हम देखते हैं, पीडमोंट सार्डिनिया ने ऑस्ट्रिया के खिलाफ वॉर छेड़ दिया, ठीक है, और यहां से ही फर्स्ट फेज शुरू हो जाता है 1858 से लेकर 1859 तक। तीन फेज में हम italian unification को बांटते हैं। फर्स्ट फेज यानी कि सेकेंड वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अब italy की शुरू हो गई। कैवूर ने क्या किया, पीडमोंट सार्डिनिया ने अटैक कर दिया ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया पे अटैक मतलब समझ रहे हैं, ये जो ऊपर वाला स्टेट है ना, ये वाला, ये जो लोम्बार्डी और वेनिस वाला एरिया है, ठीक है, ये ऑस्ट्रिया के पास है। तो ये वाले एरिया को अपने पास लेने के लिए कैवूर ने क्या किया, इन एरिया पे अटैक कर दिया। अब इसका मतलब था कि ऑस्ट्रिया के पास है ये वेनिस लोम्बार्डी वाला एरिया, ठीक है, तो जाहिर सी बात है ऑस्ट्रिया जो है वो कैवूर पे यानी कि पीडमोंट सार्डिनिया पे अटैक करेगा। तो दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो गई। अब Austrian empire versus Piedmont Sardinia, ये दोनों आपस में लड़ रहे थे। फ्रांस, जैसा कि मैंने बताया कि नेपोलियन थ्री के साथ ये पैक्ट था कि आप सपोर्ट नहीं करेंगे, बदले में हम आपको नीस और सेवॉय दे देंगे। तो फ्रांस ने बिल्कुल सपोर्ट नहीं किया, नेपोलियन थ्री ने बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया, और इसका नतीजा यह हुआ कि लोम्बार्डी ऑस्ट्रिया रूल से फ्री हो गया। बहुत बड़ी बात। लोम्बार्डी जो है, ये वाला जो एरिया है लोम्बार्डी, ये आ गया italy के पास। क्या बात है, समझ रहे हैं, ये आ गया 1858, ये सार्डिनिया के पास आ गया। सार्डिनिया मतलब italy ही आप समझ लीजिए उस समय का, ये सार्डिनिया के पास आ गया लोम्बार्डी वाला, और ये ऑस्ट्रिया के पास था, समझ रहे हैं। तो ये चीज है। अब जैसे ही लोम्बार्डी ऑस्ट्रिया के रूल से फ्री हुआ, ठीक है, जैसे ही लोम्बार्डी ऑस्ट्रिया के रूल से फ्री हुआ, Tuscany, Parma, Modena, Marche, Romagna, यहां पे, ठीक है, ये बेसिकली ये टस्कैनी पार्मा मोडेना, ये आप देख रहे हैं ना, रुकिए, ये पार्मा, रुकिए वाले मैप में मैं आपको दिखाता हूं, ठीक है। जैसे ही ये ये वाला एरिया, ठीक है, जैसे ही लोम्बार्डी पीडमोंट सार्डिनिया के पास आया 1859 में, मोडेना, पार्मा और टस्कैनी, ये वाला जो एरिया है यहां पे रेफरेंडम करा दिया गया, ठीक है। तुरंत यहां पे वोटिंग कराओ कि इनको ऑस्ट्रिया के पास जाना है कि इनको हमारे साथ रहना है। ये वाला जो एरिया था, ये पार्मा वाला, मोडेना और टस्कैनी, ये बेसिकली यहां पे ऑस्ट्रिया के ही रूलर्स बैठे हुए थे, जो यहां पे रूल करते थे वो ऑस्ट्रिया के अंडर थे। तो इन तीनों, एक बार लोम्बार्डी पीडमोंट सार्डिनिया के पास आ गया, परमा, मोडेनी और टस्केना में वोटिंग करा दी, रेफरेंडम करा दिया। तो जाहिर सी बात है ये लोग किसके साथ जाएंगे, पीडमोंट सार्डिनिया के साथ, जाहिर सी बात है ये लोग तो चाहते ही है ना कि italy एक हो जाए। तो 1860, 1859 आते आते, ठीक है, क्या हुआ था, ये जो नॉर्दर्न italy है, ये वाला पूरा एरिया, पेपल स्टेट को आप हटा दीजिए, ये नॉर्दर्न italy पूरा का पूरा पीडमोंट सार्डिनिया के पास आ गया। बहुत बड़ी बात। अब बात आई सदर्न italy की। सदर्न italy को, सदर्न italy मतलब ये वाला किंगडम ऑफ टू सिसिलीज को कैसे अनेक्स किया जाए। किंगडम ऑफ टू सिसिलीज मैंने अभी बताया कि ये किसके पास था, ये था बर्बन डायनेस्टी के पास। garibaldi को बुलाया गया, ठीक है। नॉर्दर्न italy किसके, नॉर्दर्न italy पीडमोंट सार्डिनिया ने अनेक्स कर लिया। अभी मैंने आपको बताया ना, नॉर्दर्न italy अठारह सौ, 1859 आते थे पीडमोंट सार्डिनिया के पास आ गया। साउथ italy के लिए किसको बुलाया गया, garibaldi को। क्यों टेक्निकल तो नहीं हो रहा, आपको समझ में आ रहा है ना? अभी मैं बाद में आपको बहुत अच्छे से समझा दूंगा, मतलब एक आपको समरी दे दूंगा लास्ट में, ठीक है। garibaldi को बुलाया गया कि तुम बेटा साउथ italy, ये जो किंगडम ऑफ टू सिसिलीज है ना, ये वाला एरिया, ठीक है, इसको आप अनेक्स करो, ठीक है। तो 1860 ये सेकंड फेज है, तुरंत ही फर्स्ट फेज के बाद तुरंत सेकंड फेज शुरू हो गया। 1860 में ये वाला एरिया सदर्न स्टेट भी जीत लिया गया। 1860 आते आते ये पूरा का पूरा एरिया जो आप देख रहे हैं ना, पेपल स्टेट, पेपल स्टेट में भी अटैक किया था और फ्रांस ने मदद नहीं की, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ rome बचा, ठीक है, तो और बाकी पूरा italy इनके पास आ गया, तो rome बचा और ये वेनेटिया बचा, ये दो बचा, ठीक है। तो अब इसको कैसे लिया, देखिए 1866 में third war of independence, third war of independence का थर्ड फेज शुरू हो गया यहां पे, ठीक है, थर्ड फेज। और 1866 में ऑस्ट्रिया और प्रूसिया के बीच में वॉर शुरू हो गई। देखिए rome अभी तक, rome सबसे इंपॉर्टेंट शहर था, ठीक है, लेकिन rome में, rome में, rome जो है वो पोप रूल करता था, पोप के पास था rome. अब इधर garibaldi और बाकी को पता था कि हम rome पे ऐसे अटैक नहीं कर सकते। अच्छा, इस दौरान 1861 में कैवूर का भी देहांत हो गया, कैवूर का देहांत हो गया तो सब कुछ विक्टर इमैनुअल पे आया, ठीक है, इसको यूनिफाई करने का काम, और garibaldi के पास। तो garibaldi ने यहां पे हम ये देखते हैं कि 1866 में ऑस्ट्रिया और प्रूसिया के बीच में वॉर शुरू हुई। मैंने बताया ना इधर जर्मनी भी यूनिफाई हो रहा था, तो 1866 में ऑस्ट्रिया और प्रूसिया के वॉर शुरू हुई। प्रूसिया से दुश्मन का दुश्मन भाई, दुश्मन का दुश्मन दोस्त, प्रूसिया और italy ने एक ट्रीटी साइन कर ली। अब इस ट्रीटी के अंदर यह था कि italy ने प्रूसिया से बोला कि जब आप ऑस्ट्रिया को हराएंगे, ठीक है, तो वेनिस हमको दे दीजिए, समझ गए। और अठारह में प्रूसिया ने ऑस्ट्रिया को हरा दिया, तो ये वेनिस भी, ये वाला जो एरिया है ये भी italy के पास आ गया। यानी कि अब italy के पास इतना पूरा एरिया आ गया है। आप समझे कि नहीं, खाली rome बचा है। आप समझे, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ rome, पेपल स्टेट्स भी बचे हैं। अच्छा, पेपल स्टेट मैंने बोल दिया था, देखिए अभी पेपल स्टेट पे कब्जा नहीं किया, 1870 में होगा, क्योंकि पेपल स्टेट पोप के पास है और पोप को फ्रांस सपोर्ट कर रहा है। तो जब तक फ्रांस हारेगा नहीं तब तक पेपल स्टेट कैसे आ पाएंगे पीडमोंट सार्डिनिया, मतलब italy के पास। तो अभी हम ये देख रहे हैं कि देखिए ये वाला जो एरिया, जो नॉर्थन वाला और जो किंगडम ऑफ टू सिसिलीज है, वो यूनाइट हो चुका है, और पीडमोंट सार्डिनिया सिर्फ और सिर्फ पेपल स्टेट और rome बचा है, समझ रहे, और वेनिस बचा है, ठीक है। तो वेनिस के लिए क्या किया, अठारह में जब प्रूसिया ऑस्ट्रिया के साथ वॉर लड़ रहा था तो italy ने प्रूसिया से बोला कि माई बाप, बिस्मार्क से बोला कि आप लड़ तो रहे हैं, जैसे ही आप जीतेंगे तो वेनिस को हमको दे दीजिएगा। प्रूसिया मान गया, बिस्मार्क मान गए। बिस्मार्क ने जैसे ही ऑस्ट्रिया को सात हफ्तों में हरा दिया, मैंने बताया था ना, जैसे ही यहां पे ऑस्ट्रिया को हराया, वेनिस आ गया किसके पास, पीडमोंट सार्डिनिया। तो italy पूरा यूनाइट हो गया अठारह खाली rome बचा है, सिर्फ और सिर्फ rome बचा। garibaldi इसको चाह के भी नहीं बुला पा रहे थे। अब rome बचा है 1870 में। देखिए फ्रांस जो है वो rome को प्रोटेक्ट कर रहा है, ठीक है, rome में पोप की अथॉरिटी है और फ्रांस जो है वो rome को प्रोटेक्ट कर रहा है। क्यों? क्योंकि पोप जो है वो rome से ऑपरेट करते हैं और फ्रांस कैथोलिक, पोप कैथोलिक, तो दोनों भाई भाई। लेकिन 1870 में क्या हुआ, फ्रांस और प्रूसिया के बीच में वॉर हो गई। ये मैंने यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी में कवर किया था, फ्रांस हार गया। फ्रांस हार गया तो पोप को बचाने वाला कोई नहीं। तो 1870 में, मतलब 1871 में rome को भी अनेक्स कर लिया गया और थर्ड फेज भी खत्म। यानी कि क्या हुआ, italy यूनाइट हो गया। 1871 आते आते italy पूरा यूनाइट हो गया और rome को italy की कैपिटल बनाया गया। ये आप समझे, ठीक है। तो 1870 में जैसे ही देखिए, अभी मैंने बताया ना फ्रांस क्या है, फ्रांस किसको सपोर्ट कर रहा है, फ्रांस पेपल स्टेट को सपोर्ट करेगा। लेकिन 1870 में जब प्रूसिया और फ्रांस के बीच में वॉर हुई तो फ्रांस हार गया। अब कैसे सपोर्ट करेगा italy को? बस यही चाहिए था उसको, तो यह चाहिए था कि फ्रांस हार जाए किसी तरह। फ्रांस हार गया, पेपल स्टेट पे कब्जा कर लिया और 1871 में rome पे भी कब्जा हो गया, खत्म। समझ गए? तो बस अब फटाक से एक बार रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं। मुझे पता है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि क्या हुआ। सबसे पहले पीडमोंट और सार्डिनिया जो है वो अलग थे, ठीक। उसके बाद 1858 में क्या हुआ, ये वाला जो एरिया है ना, नॉर्थ वाला एरिया, ठीक है, ये वाला पूरा का पूरा एरिया 1859 तक अपने पास ले लिया किसने, पीडमोंट सार्डिनिया ने। फिर सेकंड फेज 1860 में ये वाला एरिया जो है, ये साउथ सिसिली वाला है, साउदर्न किंगडम जो है, सदर्न italy है, वो इनके पास आ गया। और 1871 आते आते पेपल स्टेट भी इनके पास आ गए। तो italy पूरा का पूरा यूनाइट हो गया। ये चीज आप समझे। और अभी देखिए आप प्रेजेंट, प्रेजेंट में आप देखिए, प्रेजेंट में ये पूरा italy है, आपको दिख रहा है, ये है प्रेजेंट italy. 1871 में इधर जर्मनी भी यूनाइट हुआ और इधर italy भी यूनाइट हो गया। ये है आज का italy और ये 1871 में हुआ। आज italy एक है, खूबसूरत है, समझे? तो आई होप ये ज्यादा आपको इसमें परेशानी नहीं हुई होगी। थोड़ा सा टेक्निकल है मुझे पता है, बट एक बार आप और अच्छे से सुनेंगे, थोड़ा सा ध्यान से सुनेंगे ना, तो आप समझ जाएंगे। ओके, तो ये दोस्तों 1871 unification of Italy is complete. अब मैं आऊंगा 7 तारीख को, ठीक है, 7 तारीख को हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बात करेंगे, ठीक है, 7 या फिर 6, ठीक है, 6 जून या फिर 7 जून, इन दोनों में से एक तारीख में मैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन लेके आऊंगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.